हलो दोस्तों आप सभी का स्वागत करते हैं आपके अपने यूटूब चैनल अर्शनास विलेज की चन में कैसे बाने आप सब उमीद बाप बढ़िया योगब दोस्तों आज की वीडियो में आप लोगों के शेयर कर रहे हैं कदू को यहाँ पर कैसे कट करें सकते हैं और जैसे आप कट करते हैं लेकिन इसका सही तरीका क्या है वह मैं आपको बताऊंगी और इसे जानने के लिए दोस्तों बीग्लियों में हमारे साथ बने रहिएगा और यह काफी भारी कद्दू है तो यहां पी मैं एक सीली थी बगल में मेरे तो मैं उसी पीसे फोड पर नहीं ऐसे पटक सकते हैं तो यहां पर थोड़ा सा मतलब पटकने के लिए कोई उचा सा स्थान हो तो उस पर मैं इसे पटकूंगी और सबसे जरूरी है दोस्तों कि इसे हमें डाइरेक्ट कद्दू को कट नहीं करना चाहिए कट करने में कद्दू को और आज नहीं सबसे आसान तरीका है दोस्तों और कि कद्दू को बिना कट किये सबसे पहले आप इसे फोल के फिर उसके बाद आप इसे उपयोग मिलाईए और अपनी चानुसार पीसों में कट कीजिए और यहां पर देख सकते हैं कद्दू को मैंने इस तरह से फोल के और फिर उसके पहले कट करेंगे कितना भी आपका बड़ा चाकू हो या फिर कुछ हो तो मतलब मुश्किल तो होती ही है लेकिन इस मुश्किल का हल बहुत बढ़िया है कि आप इस तरीके से भी करें और सही तरीका भी है कि कद्दू को बिना पटके आपको कट नहीं करना चाहिए तो यह अगर आप जानते होंगे तो मुझे जरूर बताना दोस्तो या फिर नहीं जानते होंगे तो भी बताना और अगर आपने कद्दू अब तक इस तरह से नहीं कट किया है तो इस तरीके से जरूर कीजिएगा और अपनी मन चाहिए सबजी और प्राठे जो भी बनाते हों आप इसे कद्दू की पूगल बनती है कद्दू की बहुत सारी रेस्पी है और मुझे भी बहुत पसंद है कद्दू तो यहां पर सारे कद्दू को इस तरह किया से मैंने काट के और आसाने से निकल भी गए और इसे हमें पीस में कट कर रही हूँ चुकि मुझे इसे कद्दू की स तो आप इस वीडियों को पसंद आती है तो शेयर जरूर करना दोस्तों और पके हुए कद्दू हमारे थे तो यहां पर इसके बीच को भी आप रखके और बाद में इसे उगा सकते हैं और बहुत ही बढ़ियां बहुत ही helpful वीडियों है